हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे पिंक कलर के रसगुल्ले। तो यहाँ पे मैंने 300 ग्राम पनीर लिया हुआ है, ये मार्केट का पनीर है फ्रेंड्स। तो इससे हम आज रसगुल्ले बना के देखते हैं कि कैसे बनते हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स बताऊँगी जिससे कि आपके रसगुल्ले बिना ख़राब हुए एकदम परफेक्ट बनेंगे फ्रेंड्स। तो बिल्कुल अच्छे से मैंने इसे क्रम्बल कर लिया है और इसे हमने मलना स्टार्ट किया है। इससे अपने हथेलियों से देखिए जो पाम है, इससे आपको मलना है और इसे एकदम चिकना कर लेना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मैंने ये तो मार्केट का लिया, हमेशा मैंने घर का जो दूध होता है उसे छेना बना के और मैंने रसगुल्ले बनाए, बिल्कुल परफेक्ट बनते हैं। लेकिन ये जो रसगुल्ले हैं फ्रेंड्स, परफेक्ट तो नहीं बने हैं। ये वीडियो स्पेशली मैं उसी के लिए लाई हूँ ताकि आपको दिखा सकूँ कि आपको कैसे पनीर लेना है। तो मैं आपसे ये कहूँगी कि आप जो घर के दूध होते हैं उसी से आप छेना बना के और रसगुल्ले को बनाएँ। और जो ये मार्केट वाले पनीर होते हैं उससे जो आपके रसगुल्ले बनते हैं शायद अच्छे नहीं बनते, शायद क्या मैंने खुद बना के और ट्राई किया है, बिल्कुल भी अच्छे नहीं बने हैं। और ये देखिए बहुत मेहनत करने के बाद मैंने इसे एकदम क्रैक्स फ्री बॉल्स बनाना स्टार्ट किया है। अभी ये अच्छे से नहीं बना है तो फिर से इसे मैंने मला है, बहुत मेहनत करी है मैंने इसमें। फिर भी जो हमारे रसगुल्ले हैं बिल्कुल परफेक्ट नहीं बने हैं। मार्केट का जो पनीर था उससे शायद नहीं बना है। तो आप यहाँ पे कोशिश करेंगे थोड़ा सा मैदा या फिर कॉर्नफ्लोर डाल के और बनाएँ। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले ली है फ्रेंड्स। कढ़ाई में मैंने तीन कप चीनी डाला है क्योंकि मैंने तीन सौ ग्राम पनीर लिए थे, यानी कि छेना लिए थे। और इसमें मैंने साढ़े छः कप पानी डाला है, यानी कि तीन कप चीनी और साढ़े छः कप मैंने पानी डाला है इसमें। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें एक उबाल आने देते हैं फ्रेंड्स। और जो हमने छेने बनाए हैं, यानी कि जो हमने मल के रखे हैं, उसमें थोड़े से फ़ूड कलर मिला देंगे, यानी कि पिंक कलर मैंने यहाँ पे मिलाया है। बस यहाँ पे दो बूंद ही मैंने डाला है पिंक कलर और इसे अच्छे से फिर से मसल लेंगे फ्रेंड्स। मैंने बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाई थी, लेकिन अच्छा नहीं बना था। जो हमारे रसगुल्ले हैं वो अच्छा नहीं बना, शायद मार्केट में से जो पनीर लाए थे उसी की वजह से। अगर आपके यहाँ पे आ, मैंने यहाँ पे मैदा या कॉर्नफ्लोर या सूजी कुछ भी मैंने नहीं डाला, आ, शायद इसलिए, लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि मैंने बिना इन सब चीज़ों के भी परफेक्ट रसगुल्ले बना के मैंने रेसिपी डाली है, तो उसे भी आप चेक कर सकते हैं। और देखिए मैंने बिल्कुल अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है फ्रेंड्स और इसके रोल भी बना लिए हैं, जैसे कि हम जितने बड़े रसगुल्ले चाहते हैं उसके हिसाब से इसे कट कर लेंगे और इसके बॉल्स बनाना हम रेडी करेंगे। तो बिल्कुल अच्छे से इसे मैंने सात से आठ मिनट मसला है, उसके बाद से ऐसे कट करके और इसके बॉल्स बनाना स्टार्ट किया है फ्रेंड्स। ये देखिए।
और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट क्रैक फ्री हमारे जो बॉल्स हैं बन के बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। बिल्कुल भी आपको क्रैक नहीं दिखेगा इसमें, देख सकते हैं। ऐसे ही अपने सारे बॉल्स को बना के और रेडी कर लेंगे। ये देखिए सेकेंड वाला भी मैं बना के आपको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए, और आपको हाथों से, हाथों को दबाते हुए और इसकी गोलाई यानी कि रोल करना है, आपको बॉल्स बनाने हैं। और ये देखिए मैंने सारे बॉल्स बना के रेडी कर लिए हैं फ्रेंड्स। देखिए बड़ा अच्छा लग रहा था कि इतने सारे रसगुल्ले हमारे बन के रेडी होंगे और नतीजा कुछ अच्छा नहीं आया। और ये देखिए जो चाशनी है उसमें उबाल आ चुके हैं, तो इसमें मैंने एक रसगुल्ला पहले देख लिया है, दो मिनट इसे पका के और देख लेंगे कि जो हमारे रसगुल्ले हैं फट तो नहीं रहे हैं। और ये देखिए दो मिनट पकाने के बाद ये जो रसगुल्ले हैं बिल्कुल सेफ़ हैं, बिल्कुल भी नहीं फटे हैं। तो मैंने एक एक करके ऐसे फिर से रोल करके इसको और एक एक रसगुल्ले मैं डालती गई हूँ। देखिए ये देखिए एक चाशनी में उबाल आनी चाहिए फ्रेंड्स। जब चाशनी में उबाल नहीं आएँगे तो ऐसे आपके रसगुल्ले फट जाएँगे। और आप देख सकते हैं जो चाशनी बिल्कुल अच्छे से उबल रही है। तो इसे हम ढक के और सात से आठ मिनट पकने देते हैं। और ये देखिए सात से आठ मिनट फ्रेंड्स हो चुके हैं और ये हमारे जो रसगुल्ले हैं देखिए फटना स्टार्ट हो गए हैं। और मुझे बहुत बुरा लगा कि मैंने इतनी मेहनत करी और जो हमारे रसगुल्ले हैं कुछ इस तरीके से हो गए। तो मैंने चाशनी को दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया छान के, और जो ये रसगुल्ले फट गए थे उसका मैंने कुछ इस तरह से यूज़ कर लिया। इसमें मैंने थोड़ी सी और चीनी डाल दी क्योंकि बहुत ज़्यादा वो जो शुगर सिरप था वो पानी जैसा था, तो थोड़ी सी चीनी मैंने और ऐड करी और इसे थोड़ी देर पका के और उसके बाद से ऐसे सर्व कर लिया है। फ्रेंड्स, मैंने रसगुल्ले की दूसरी रेसिपी भी दी है तो उसे भी आप चेक करें, उसमें एकदम परफेक्ट रसगुल्ला मैंने बना के रेडी किया है फ्रेंड्स। और इसी चाशनी से मैंने उस उस रसगुल्ले को तैयार किया था। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.